इस तरह से टीलो फेज में अंत में दो डाटर सेल्स बन जाएंगी और इसके बाद जो नेक्स्ट होगी आपकी इसी किरम में मियोसिस सेकेंड में क्या होगा यह देखो लिखा है सेम आज दा माइटोटिक डिवीजन जैसा माइटोटिक डिवीजन में हुआ था प्रोफेस से ले करके टीलोफेस तक सेम भाई सिचुएशन होगी इसमें सबसे पहले प्रोफेस सेकेंड और फिर मेटाफेस सेकेंड इसके और फिर टीलोफेज सेकंड इसके बाद क्या होगा टीलोफेज सेकंड दे हो क्या लिखा है दा फार्मेशन आप नूकलियस साइटो काईनेसिस फालोज resulting in the formation of tetra-adapt cells कितनी cell बन गई चार यही हमने आपको बताया कि यह विवाजन जर्मिनल सैल्स में होगा पहले एक कोशका से दो कोशकाय बनेंगी और पृते कोशका से फिर दो-दो बन जाएंगी और गुर्शूत्रों की संख्या इसमें हैपलाइड होगी इस तरह से चार सैल्स एक जर्मिनल सैल्स से बनेंगी जो आपके इस्पर्म और ओबा की सैल्स में होगे इनमें संख्या हैपलाइड होगी जब दोनों फियुज्द हो जाएंगे तो इसमें संख्या डिपलाइड हो जाएगी और यह जाइगोट कहलाएगा और यह sperm और ओर वाई यह क्या है है यह प्लाइट जिनको हम गैमीट कहेंगे और इससे पहले क्या बताया यह किसमें होगा जर्मिनल सेल्स में जनन कोशकाओं में जिसको हम गोनट्स कहते हैं गोनट्स में क्या क्या आजाएंगे आपके अब इसकी बात करें कि इस विभाजन का महत क्या है तो सबसे पहले देहूं क्या लिखा है है प्लाइट गैमीट्स फार्म डियू टू इस डिवीजन मतला म्यूटिक डिवीजन के फलसरूप ही गैमीट्स की फार्मेशन होना संभव है और इसी से नए कॉंबिनेशन्स बनते हैं कब जब क्रासिंग ओबर होगी जनेटिक टिफरेंस भी इसी उसमें डिवीजन के फलसरूप होगा क्योंकि इससे डिफरेंट कॉंबिनेशन्स अब डाटर सेल्स बनते हैं और यह क्या करेगा, genetic variability भी इसमें population के organism को grow करेगा यह second वाले figure है, pro phase second, same as mitotic division, metafase second और anaphase second और फिर यह आपका telophase, cytokinesis हो करके, कितनी cell बनी यहाँ पर, दो, एक cell से और दो दूसरी cell से, total मिला करके, कितनी हो जाएंगी, four cell, यही हमने आपको last में बताया था, उसमें, कि इसके अंत में, चार cells बनेंगे, तो इस तरह से यह, आपका, इस topic में, second video के रूप में, आपने meiosis बिभाजन और उसका महत, study किया, जिसको आप description लिंक पर जाकर के, download करके अध्यान कर सकते हैं,